गाइस, आपको शायद विश्वास ना हो, पर हमारे बीच कुछ ऐसी चीजें या लोग मौजूद हैं जो हमारे जैसे नॉर्मल ह्यूमन से काफी अलग हैं। कुछ लोगों के साथ कुछ ऐसे अजीब इंसिडेंट हुए हैं जो हमारे धरती पर भूत प्रेत होने की बात को सच बना रहे हैं। और आज की इस video में हम आपको कुछ ऐसी ही घटनाओं के बारे में बताने वाले हैं जो अभी तक बहुत से लोगों के साथ घट चुकी हैं। और हाँ, ये घटनाएं काल्पनिक नहीं हैं, बल्कि ये सच हैं। तो चलिए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से facty knowledge की वीडियोस पर स्वागत है। गाइस, जापान के लोगों का मानना है कि कुची सेक ओना नाम की एक ऐसी महिला की आत्मा है जिसके मुंह दोनों कानों तक कटे हुए हैं और वो अपना मुंह किसी मास्क या कपड़े से छिपाकर रखती है और अपने साथ एक चाकू या कैंची जैसी धारदार चीज भी रखती है। और माना जाता है कि उसकी आत्मा सड़क पर घूमती है और किसी अकेले इंसान के सामने जाकर पूछती है कि क्या वो सुंदर है। अगर इंसान नहीं कहेगा तो वो उस इंसान की हत्या कर देती है और अगर वो हाँ कहता है तो वो अपना मास्क निकालकर अपना कटा हुआ चेहरा उस इंसान को दिखाती है और फिर उस इंसान से वापस सवाल करती है कि इस बार वो अच्छी लग रही है या नहीं। गाइस, उन्नीस सौ उन्यासी के समय में इंग्लैंड में बहुत से लोगों के घर और कारोबार जलकर नष्ट हो गए थे और उन सभी घटनाओं में एक चीज सेम थी और वो थी द क्राइंग बेबी की तस्वीर। दरअसल कहीं पर भी आग लगने के बाद सब कुछ नष्ट हो जाता था, पर एक चीज सेफ बच जाती थी और वो थी एक रोते हुए बच्चे की तस्वीर जो रहस्यमय तरीके से बच जाती थी। लेकिन कुछ समय बाद इस तस्वीर को रहस्यमय मान लिया गया। गाइस, टियानक फिलीपींस लोक कथाओं के अनुसार एक ऐसा प्राणी है जो छोटे बच्चे के रूप में होता है और रात के समय में घने जंगलों में रोने की आवाज निकालकर लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है और लोग जब उसकी तरफ जाते हैं और उसकी मदद करने की कोशिश करते हैं तो वो अपने असली रूप में आ जाता है और इंसानों को मार देता है। गाइस, ऐसी ही एक 21 ग्राम एक्सपेरिमेंट को 1907 में डुनकेन मैकडॉगली ने किया था। मैकडॉगली का कहना था कि इंसान की आत्मा का भी खुद का एक वजन होता है और इसे साबित करने के लिए उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें छह ऐसे लोगों का वजन किया गया था जो मरने वाले थे मरने के बाद उन छह में से एक का वजन 21 ग्राम कम हो गया था, लेकिन छह में से सिर्फ एक के ही वजन में परिवर्तन होने के कारण वैज्ञानिक समुदाय द्वारा इसे नकार दिया गया। लेकिन उनकी ये धारणा थी कि इंसान में आत्मा होती है और उसका वजन 21 ग्राम होता है। गाइस, टोयोल इंडोनेशिया और बहुत से एशियाई देशों की लोक कथाओं में माने जाने वाला एक ऐसे बच्चे की आत्मा है जो जन्म लेने से पहले ही मां के गर्भ में मर जाते हैं। टोयोल का काम चोरी करना और दूसरों को नुकसान पहुंचाना है, लेकिन ये किसी की हत्या नहीं करता। इसकी आत्मा को काले जादू से बुलाया जाता है और किसी दूसरे के घर में चोरी करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। गाइस, हवाई में बहुत से लोगों का ऐसा मानना है कि ओमाकुआ पूर्वजों की आत्मा होती है जो मरने के बाद भी जरूरत पड़ने पर अपने वंशजों की हर बुराइयों से रक्षा करती है। इन्हें फैमिली गॉड भी कहा जाता है और माना जाता है कि ये परिवार के साथ जानवर या पत्थर बनकर रह सकते हैं। गाइस, पोंटिनानक बहुत सी संस्कृतियों में मानी जाने वाली एक ऐसी औरत की आत्मा है जिसकी बच्चे को जन्म देते हुए मौत हो गई हो। माना जाता है कि दिखने में ये बहुत ही सुंदर होती है और इसे किसी पिशाच की तरह खून का प्यासा माना जाता है और माना जाता है कि ये अधिकतर मर्दों का ही शिकार करती है। और बहुत से लोगों का मानना है कि ये रात में ही निकलती है और हंसने या रोने की आवाज़ से अपनी उपस्थिति का एहसास दिलाती है। गाइस, आपका इनके बारे में क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही अमेजिंग Facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।